ओम महागणेशाय नमः। ओम गं गणपतये नमः। Ganapati uvacha astrology से मैं professor doctor A K Chaubey आप सभी मित्रों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। मित्रों नमस्कार। मित्रों मैं उपस्थित हूँ देखिए आज फिर आपसे एक विशेष वार्ता करने के लिए। देखिए वार्ता का मैं शीर्षक बताऊं उससे पूर्व आपसे निवेदन करूं कि मेरी चैनल पर जो पहली बार आए हैं वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और देखिए बेल आइकन को प्रेस कर दें, बस इतनी सी बात है। और जाते जाते कमेंट में कुछ लिखना चाहें वो लिखें, और नहीं लिखना चाहें तो महागणपति नमः गणेशाय नमः कुछ लिख देंगे तो भगवान गणेश का आशीर्वाद ज़रूर मिलेगा आपको। तो अभी देखिए मैं जो चर्चा कर रहा हूँ वो जो है चंद्र राशि पे आधारित है। लग्न राशि से भी देख सकते हैं। और देखिए चंद्र राशि लग्न राशि दोनों में से कुछ नहीं मालूम आपको तो फिर नाम राशि से भी देख सकते हैं। लेकिन आपको अपना सटीक भविष्यफल जानना है तो उसके लिए अपनी जन्म कुंडली ज़रूर दिखाइएगा। किसी अपने एरिया के योग पंडित से जाकर के मिलिए और देखिए, हो सकता है इस समय गोचर में कोई ग्रह अच्छा बैठा हो लेकिन आपकी कुंडली में ख़राब हो, या इस समय ख़राब हो गोचर में लेकिन कुंडली में अच्छा हो, तो फिर फल आपका सही नहीं हो पाएगा। क्यों ये तो मैं गोचर का फल जो बताता हूँ ये सामान्य हर एक राशि के हर व्यक्ति के लिए एक सा होता है। इसके ऊपर आप अपने कुंडली को दिखवाएंगे ना तो आपके कौन सा ग्रह खराब है अच्छा है <coughs> उससे पता लगेगा, तब मैं देखे आप उसके बाद देखिएगा। तो मित्रों अब देखिए आज की चर्चा का विषय बताऊं मैं आपको। देखिए शनि जो है, बकरी शनि, <clears throat> युवा शनि, और देखिए शनि की जो दृष्टि है ना, <clears throat> third दृष्टि, <clears throat> वो कहाँ पड़ रही है? मंगल पर। क्योंकि मंगल जो है अभी 12 जुलाई तक मेष राशि में रहेंगे। तो मेष राशि का मतलब कुंभ राशि से शनि की राशि से मेष राशि तीसरे नंबर पर, तो शनि की तीसरी दृष्टि मंगल पर पड़ रही है। तो मंगल और शनि दोनों का मैं प्रभाव, लेकिन इस समय हर व्यक्ति के चूँकि मंगल पर शनि की दृष्टि पड़ रही है तो किसी और जैसे भाव में हो गए ना तो किसी के लिए अच्छा फल होगा, किसी के लिए बुरा होगा, किसी के लिए बहुत अच्छा होगा, किसी के लिए बहुत बुरा होगा। तो मैं अब शनि का और मंगल का मिश्रित फल बताऊंगा आपको इस समय कि आपके शनि, आपको युवा अवस्था वाले शनि और देखिए इस समय वक्र शनि यानी वक्र शनि हो गए, अब तो देखिए उनतीस जून से तीस जून से थे ना तो तीस जून से शनि वक्र हो चुके हैं। तो वक्र शनि पंद्रह नवंबर तक वक्र रहेंगे, लेकिन बारह जुलाई तक मंगल भी पर दृष्टि पड़ेगी उनकी। तो कैसा ये देखिए आपके लिए बैठेगा। तो वही मैं चर्चा करने आया हूँ। देखिए सबसे पहले मैं बताऊँ मैं आपको जो राशि जिनको अच्छा है, कुछ ज़्यादा अच्छा है थोड़ा थोड़ा हर एक के लिए बताऊँगा, लेकिन जो ज़्यादा अच्छा होगा या ज़्यादा बुरा उसको विशेष बता दूँगा। लेकिन देखिए आप पहली राशि की चर्चा करता हूँ मैं। देखिए मेष राशि, मेष राशि के लिए मैंने बताया है कि शनि की दृष्टि मंगल पर पड़ेगी। मंगल लग्न में बैठे हुए हैं, शरीर पर बैठे हुए हैं, तो देखिए शनि का असर कुछ तो पड़ेगा आपके स्वास्थ्य पर। यानी स्वास्थ्य पर यह भी है कि आपको कुछ नई बीमारी लग सकती है, शरीर कष्ट हो सकता है, शरीर में दर्द, हड्डियों के दर्द, घुटने के, कमर के दर्द, ये सब हो सकते हैं। और देखिए इसके अलावा मैं जो समझता हूँ कि पुरानी बीमारी जो आपकी चल रही है उसमें आराम मिलना चाहिए। शनि की देखिए दोनों मेष राशि के लिए तो शनि, मैंने पहले भी कहा कि गोल्डन पीरियड चल रहा था, शुरू हुआ था, और अभी ये मार्च 2025 तक शनि यहीं रहेंगे। तो मेष राशि के लिए उसके बाद साढ़े सात शुरू हो जाएगी। तो मेष राशि के लिए अभी तो अच्छा समय है, लेकिन बुरा इसलिए बताया मैंने कि लग्न पर मंगल बैठे हुए हैं, अपनी राशि में है, लेकिन लग्न में शनि देख रहे हैं, तो शनि की दृष्टि से स्वास्थ्य पर थोड़ा सा असर पड़ेगा टेम्परेरी, लेकिन परमानेंट कोई अगर बहुत लंबी चौड़ी पुरानी बीमारी है उसको तो शनि ठीक करेंगे और आपको देखिए स्वास्थ्य अच्छा होगा। जो आपकी पुरानी बीमारियां, दवाइयाँ भी आपकी छूट जाएंगी। ये मेरा अपना अंदाज, अनुभव बता रहा है। तो वैसे मंगल देखिए शनि जो है ग्यारहवें भाव में है, लाभ भाव में है, तो लाभ तो देंगे देंगे। लाभ का मतलब धन। तो शनि देखिए अगर आप ज़रा भी गड़बड़ घोटाला करने वाले हैं, भ्रष्टाचारी हैं, लोगों को, गरीबों को सताते हैं, परेशान करते हैं, चोरी चकोरी करते हैं, आलसी हैं, देखिए तब तो शनि आपको दंडित जरूर करेंगे, दंडित भी करेंगे, आपका स्वास्थ्य भी खराब होगा और दंडित भी करेंगे। लेकिन अगर आप ईमानदार और मेहनती, परिश्रमी, गरीबों पर दया करने वाले हैं, तो निश्चित ही आपको शनि फिर लाभ ही लाभ देंगे। तो सारे आपके जो शनि शरीर के दंड थे, बीमारियां थीं, वो सब ठीक हो गई। अगर आपने अपना कार्य प्रणाली पर ज़रा भी जो है आँच नहीं आने दी, गड़बड़ घोटाला नहीं किया, तो फिर तो आप शनि से लाभ पाएंगे। तो मेष राशि का दोनों ही पॉसिबिलिटी है, यानी टेम्परेरीली आपका स्वास्थ्य का चक्कर पड़ सकता है और पुरानी बीमारियाँ आपकी ठीक हो सकती हैं और देखिए धन का लाभ हो सकता है। धन का लाभ मतलब कहीं से हो, धन तो आपको मिलना ही है। क्यों? शनि का जो है धन भाव में, यानी लाभ भाव में बैठना धीमे धीमे सही पर धन तो आएगा ही आएगा। क्यों? लाभ भाव में देखिए कोई भी ग्रह नुकसान नहीं पहुंचाता है। और मंगल देखिए शनि की जो दृष्टियाँ हैं, उनको कहते हैं कि दृष्टियाँ खराब होती हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ अगर शनि ने किसी को फ़ायदा किया है एक भाव में बैठ करके, तो दूसरी दृष्टि उसको नुकसान कैसे करेगी कि एक आदमी को फ़ायदा भी देगा और नुकसान भी देगा, अगर वो सचरित्र ईमानदार है तो। तो मैं समझता हूँ कि शनि के पहले पाँचवें आठवें भाव में दृष्टि पड़ेगी तो शनि की दृष्टियाँ भी आपकी देखिए आयु को वृद्धि करेंगी। आठवें भाव से आपका स्वास्थ्य भी अच्छा करेंगी, आठवें भाव से आपको अचानक धन का लाभ भी करा सकती हैं। पाँचवें भाव से आपका देखिए मित्रों से, आपके पार्टनर से अच्छा सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन ठीक रहेगा। और देखिए मंगल जो है लग्न में बैठेंगे पहले भाव में और चौथे भाव को देखेंगे भाई। तो हालांकि मंगल अपनी राशि में अपने घर में है, उनकी दृष्टि पड़ रही है कर्क राशि पर। हालांकि चौथा भाव देखिए भूमि भवन इसका सबका होता है, गाड़ी बंगला भूमि भवन का। तो मंगल और मंगल देखिए भूमि पत्र कहलाते हैं। तो मैं नहीं समझता हूँ कि आपको कर्क राशि पर दृष्टि, हालांकि कर्क, कर्क राशि मंगल अच्छा नहीं होता फल, लेकिन जब आपका देखिए जो खराब फल तो शनि ने उसको पहले ही दे दिया, तो मंगल जो अपनी राशि को नुकसान कैसे पहुंचाएगा। मंगल जो है आपको जो है थोड़ा सा भूमि भवन बंगला गाड़ी खरीदने में चौकन्ना तो रहना चाहिए, यानी आपको धोखा ना हो जाए कुछ, कागज़ पत्थर वगैरह जो भी हैं पेपर्स सब देख के सोच समझ के आप खरीदिएगा। कहीं आपको धोखा मिल गया, यानी आपको कहीं गड़बड़ किसी ने ज़मीन में गाड़ी में गड़बड़ी कर दी, गा, पुरानी गाड़ी को नया बना के बेच दिया, या नई गाड़ी में कोई ख़राबी आ गई कोई, या मतलब मकान में ज़मीन में, तो उसके कागजात सब देख लीजिए, किसी और का क्लेम तो नहीं है उस पर, कहीं और कोई चक्कर तो नहीं है, उसमें आपको धोखा मिल सकता है, ये मैं समझ सकता हूँ। वैसे आपको अच्छा है। और दूसरी राशि देखिए है वृषभ राशि। तो वृषभ राशि के लिए मैं क्यों अच्छा बता रहा हूँ, वृषभ राशि के लिए मैं अच्छा यूँ बता रहा हूँ कि दसवें भाव में शनि महाराज आ गए और वक्र हो गए, तो वक्र शनि जो है नाइन्थ हाउस को भी अपना बैक, बैक मालूम चल रहा है, तो उनका असर पिछले हाउस पर भी हो गया, नाइन्थ हाउस पर, तो भाग्य वर्धन भी होगा। वृषभ राशि वालों का भाग्य अंगड़ाई लेगा, भाग्य चेतेगा, भाग्य बस आपको अच्छा लाभ, भाग्य बस आपको अच्छा धन, भाग्य बस आपको नौकरी में तरक्की, भाग्य बस आपको पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान, प्रमोशन, सब कुछ। चूँकि शनि महाराज खुद खुद जॉब के हाउस में बैठे हुए हैं, तो जॉब में आपके जो जो, जो बॉस हैं वो बहुत खुश, आपके जो साथी लोग हैं वो सब खुश, डिपार्टमेंटल लोग सब बहुत तारीफ़ करेंगे, आपके आपके काम की प्रशंसा होगी। तो मैं समझता हूँ कि वृषभ राशि के लिए शनि महाराज जो है देखिए बारहवें भाव में, चौथे भाव में, सातवें भाव में देखेंगे तो चौथे भाव से सुख साधनों की वृद्धि कराएँगे, सातवें से आपका पार्टनर का अच्छा सहयोग मिलेगा, व्यापार में तरक्की मिलेगी, व्यापार में किया हुआ निवेश लाभ देगा, बहुत बढ़िया। और देखिए वृषभ राशि के लिए आ, मैं समझता हूँ मंगल जो है बारहवें भाव में तीसरा दृष्टि पड़ेगी, तो विदेश से थोड़ा सा आपको कोई आपने व्यापार किया है विदेश में, कुछ भूमि में या कहीं खर्चा किया है तो वहाँ थोड़ा हानि उठा सकते हैं, पैसे की हानि हो सकती है, धोखा हो सकता है, विदेश से आपको नुकसान मिल सकता है, हानि मिल सकती है, पर शनि तो आपको बहुत लाभ दे रहे हैं। मंगल अपनी राशि में है, हालांकि बारहवें भाव में है, तो मैं नहीं समझता हूँ कि बारहवें भाव में मंगल बहुत ज़्यादा, और शनि से दृष्ट हैं तो शनि से दृष्ट मंगल तीसरी दृष्टि पड़ रही है। हालांकि शनि का मंगल का कोई परस्पर अच्छा संबंध नहीं है, मंगल सेनापति हैं, तो देखिए फिर भी आपको जो है विदेश से उतना कहीं जो लाभ मिल रहा था वो लाभ थोड़ा कम हो जाएगा या थोड़ा हानि भी हो सकती है, विदेश व्यापार से आपको झटका लग सकता है। तो वृषभ राशि को वैसे अच्छा है, जॉब में अच्छा है, नौकरी में तरक्की है, वैसे निवेश करेंगे फ़ायदा है, और विदेश से आपको जो थोड़ा सा लाभ कम मिलेगा। और देखिए तीसरी राशि है मिथुन। मिथुन राशि के लिए भाग्य भाव में शनि बैठे हुए हैं, बकरी हैं, अष्टम को भी थोड़ा सा डालेंगे तो आपको अचानक धन का लाभ कराएंगे, आपके भाग्य को वर्धन करेंगे। भाग्य तरक्की पाएगा तो भाग्यवश आपको काम में तरक्की होगी, भाग्यवश आपको पैसा अच्छा मिलेगा, पद प्रतिष्ठा मान सम्मान मिलेगा। तो भाग्य के शनि बैठे हुए हैं तो भाग्य में स्लो फल तो आएगा, धीमे धीमे आएगा पर आएगा ज़रूर। और मैं समझता हूँ मिथुन राशि के लिए तीसरी दृष्टि पड़ रही है देखिए लाभ भाव में। लाभ भाव में तो शनि, देखिए लाभ भाव में कोई भी ग्रह बैठा हो या दृष्टि हो, लाभ तो मिलना ही मिलना है। तो मंगल यहाँ अपनी राशि में बैठे हुए हैं, लाभ भाव में है, तो मंगल तो लाभ देंगे जाएंगे भाई, बहुत अच्छा। संतान से लाभ मिलेगा, संतान को लाभ मिलेगा, संतान को तरक्की मिलेगी, संतान को शिक्षा के क्षेत्र में लाभ मिलेगा। और देखिए शनि की दृष्टि जो पड़ रही है ग्यारहवें भाव में, तीसरे भाव में, छठे भाव में, तो पराक्रम तो आपको बहुत, परिश्रम तो बहुत करना पड़ेगा। और छठे भाव से आपको नई नौकरी, नया काम, नया रोज़गार, नया वेतनमान सब कुछ, और शत्रु भी आपको जो कुछ परेशान नहीं कर पाएँगे। आपको लाभ तो मिलना ही मिलना है। और देखिए मंगल जो है दूसरे भाव को, पाँचवें भाव को, छठे भाव को देखेंगे। तो मंगल का धन भाव पर देखना, मंगल का पांचम में देखना, मंगल का छठे में देखना। देखिए छठे भाव में मंगल का भी देखना और छठे भाव में शनि का भी देखना, यानी शनि की दसवीं दृष्टि, मंगल की आठवीं दृष्टि। तो आपको शत्रु हंता भयंकर शत्रु हंता योग, शत्रु तो आपका कुछ बिगाड़ ही नहीं पाएँगे भाई। और देखिए आपको जो है जॉब में, नौकरी में तरक्की मिलेगी, लाभ मिलेगा। तो मैं समझता हूँ कि ये जो है मंगल का बैठना लाभ भाव में मिथुन राशि के लिए और शनि का भाग्य में बैठना बहुत ज़्यादा अच्छा है। मिथुन राशि को तो बहुत, हालाँकि बुध की राशि है, बुध अधि मित्र हैं, शनि के बहुत अच्छे मित्र हैं, तो लाभ तो मिलेगा मिलेगा। मिथुन राशि का अच्छा, बहुत बढ़िया है। अब देखिए कर्क राशि के लिए मैं बताऊं, अष्टम में आ गए शनि और आठ में से देखिए जो तीसरी दृष्टि है मंगल पर पड़ेगी दसवें भाव में। तो मंगल जो है रोजगार के काम के भाव में है, नौकरी के भाव में है, व्यापार के भाव में है, यानी आपका जो है जो भी जॉब होगा उसके भाव में है। तो मंगल आपको भूमि भवन वाहन से लाभ दिलाएंगे। चौथे भाव में दृष्टि पड़ रही है, मंगल आपको ज़मीन जायदाद से लाभ दिलाएंगे, करीब आप जो खरीद फरोख्त करेंगे उसे लाभ मिलेगा। और शनि तो जो है अष्टम से आपको अचानक था धन का लाभ दिला सकते हैं। और शनि अष्टम से दूसरे भाव को भी देख रहे हैं, धन भाव को। शनि जो है पंचम भाव को भी देख रहे हैं। देखिए नवम पंचम, पंचम भाव में जो है शनि की दृष्टि संतान से लाभ, संतान को लाभ, संतान की परीक्षाओं के क्षेत्र में लाभ, मन माफिक आपका रोजगार, मन की इच्छाएं पूरी, सब बढ़िया हो। तो कर्क राशि के लिए भी बुरा तो नहीं कहूँगा मिलेगा, हाँ, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, क्योंकि शनि अष्टम भाव में बैठे हुए हैं और मंगल तो दसम में है, तो मंगल तो रोजगार में, नौकरी में आपको लाभ दे रहे हैं। मेष राशि के, अपनी राशि के मंगल है। शनि की तीसरी दृष्टि भी कोई ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाएगी आपको, जैसे कि मेष राशि को तो शरीर पर पड़ रही थी ना। अब देखिए कर्क राशि के बाद अगली राशि आती है सिंह। सिंह राशि के लिए सातवें भाव में शनि बैठे हुए हैं शश महापुरुष राजयोग बना करके, और सातवें भाव से देखिए नवें भाव में मंगल बैठे हुए हैं और मंगल पर दृष्टि पड़ रही है। तो भाग्यवर्धन, शनि जो है भाग्यवर्धन कर रहे हैं, मंगल जो है भाग्य में बैठे हुए हैं, अपनी राशि में भाग्यवर्धन कर रहे हैं। तो शनि का जो है शश महापुरुष राजयोग बना करके मंगल पर भाग्य में देखना, भाग्य वर्धन करना और भाग्य के बढ़ने से आपको धन का लाभ, रुका हुआ धन की प्राप्ति, नया काम, सरकारी काम, तरक्की, भाग्य बढ़ेगा तो सब कुछ अच्छा होगा। भाग्य में मंगल बैठे हुए हैं तो देखिए जिन लोगों को मैं अभी बता रहा हूँ ये शनि या मंगल, इनके देखिए उपाय बाद में बताऊंगा, लेकिन अभी भी कह दूं कि मंगल के उपाय हनुमान जी के सुंदरकांड का पाठ, हनुमान जी का पाठ, ये सब नित्य करेंगे आप। और शनि को अगर खुश रखने के लिए महादेव बाबा की पूजा करें या पीपल पर या शनि मंदिर पर दिया जाना है सरसों के तेल का, ओम सम शनिश्चराय नमः का जाप करें, लाभ मिलेगा। तो ये देखिए सिंह राशि वालों को तो नवे भाव में मंगल का बैठना और बारहवें को, तीसरे को, चौथे को देखना। तो मंगल के चौथे भाव पर दृष्टि भी भूमि भवन वाहन पर पड़ रही है। पर आपको यही कहूँगा कि मैं भूमि भवन वाहन तो आप ले सकते हैं और शनि की दृष्टि पड़ रही है यहाँ पर देखिए, और राहु की पड़ रही है। तो चौथे सुख भाव पे आपके तीन तीन ग्रह राहु, शनि और मंगल की दृष्टि है। तो आपको देखिए थोड़ा सा चौकन्ना तो रहना है, आपको कोई सौदेबाजी करनी है, कोई चीज़ खरीदनी है कुछ, तो थोड़ा सा अलर्ट रहना पड़ेगा, धोखा न मिल जाए। क्यों राहु भी देख रहे हैं चौथे भाव को, अष्टम भाव में राहु बैठे हुए हैं, तो होशियार रहिए थोड़ा सा। सुख साधनों में आपको नुकसान हो सकता है, सुख साधनों में, ज़मीन में, गाड़ी में, इसमें थोड़ा सा गाड़ी को या जो भी वाहन है उसको चोट चपेट नहीं, नुकसान हो सकता है, उसमें खर्चा हो सकता है, पैसा लग सकता है। वाहन को रिपेयर कराने में या वाहन खरीद रहे हैं तो धोखा हो सकता है। तो आप इस हिसाब से देखिए आप क्यों चौथे भाव पे आपके, लेकिन आपको जो इच्छा है राजनीति में आप जाना चाहते हैं, अगर आपकी इच्छा है राजनीति में जाने की तो तो मैं बता दूं आपको कि उससे जो राजनीति में राजनीतिक कार्य करने से आपको अगर अच्छा आनंद आता होगा तो उसमें आपको काम प्रॉपर मिलेगा और आप सुख का अनुभूति करेंगे। तो सिंह राशि वालों को ठीक ही है। और कन्या राशि वालों के लिए देखिए छठे भाव में शनि आ गए, कुंभ राशि में विपरीत राजयोग बनता है और वहाँ से देखिए मंगल अष्टम में है, तो मंगल को दृष्टि पड़ रही है, थोड़ा सा चोट चपेट से ज़रा बच के रहिए भाई, कहीं कहीं थोड़ा सा चलने में, पैदल चलने में जैसे भी कहीं पैर मुड़ जाए, मोच आ जाए, गिर जाए, शरीर को कष्ट मत होने दीजिए। शरीर को कष्ट हो सकता है क्योंकि मंगल अष्टम, मंगल आठवें भाव में बैठे हुए हैं और शनि की दृष्टि पड़ रही है। तो मैं समझता हूँ शनि तो अपना काम करेंगे, यानी छठे भाव में बैठे हैं तो शत्रु हंता है, शत्रुओं को भगा देंगे, कोर्ट कचहरी के केस में सफलता दिला देंगे आपको, नई नौकरी, नया वेतनमान। और बारहवें भाव को देखेंगे तो विदेश से भी आपको कोई काम है तो विदेश से भी लाभ दिलाएंगे।
और मंगल की जो है अष्टम में बैठना और ग्यारहवें दूसरे तीसरे में देखना, मंगल पर दृष्टि शनि की पड़ रही है तो शरीर का मतलब चोट चपेट से एक्सीडेंट से बच कर रही है भाई ये भी। और लाभ भाव में दृष्टि पड़ रही है मंगल की, दूसरे धन भाव में और तीसरे में। तो मंगल भी धन दिलाएँगे, मंगल भी लाभ का मतलब विभिन्न स्रोतों से धन दिलाएँगे और परिश्रम जितना करोगे उतना धन मिलेगा, छोटी मोटी यात्रा करोगे उसका लाभ मिलेगा। तो मैं समझता हूँ मंगल का मतलब और शनि का दोनों का ही अच्छा असर तो मिल रहा है कन्या राशि को, और नई नौकरी, नौकरी में तरक्की ये सब मिल रही है, विदेश से लाभ मिल रहा है। और तुला राशि के लिए देखिए भाई, सातवीं राशि तो तुला राशि के, तुला राशि शनि की प्रिय राशि है, पाँचवें भाव में शनि बैठे हुए हैं, तो पाँचवें भाव में शनि है और सातवें भाव में मंगल है। मांगलिक दोष बना रहे हैं शादी ब्याह के लिए, वैसे तो ठीक है। तो मंगल पर दृष्टि पड़ रही है शनि की, शनि पाँचवें में बैठ के संतान को लाभ दिला रहे हैं और शनि के ग्यारहवें भाव में दृष्टि लाभ ही लाभ दिला रही है, धन ही धन दिला रही है। ग्यारहवें में दृष्टि नहीं है शनि की, दसम दृष्टि दूसरे भाव में भी है, धन भाव में भी है। तो तुला राशि के लिए विशेष लाभदायक है ये स्थिति कि तुला राशि वालों को तो शनि वैसे भी प्रिय, और तुला राशि वालों को शनि जो है धन भाव में देख रहे हैं और लाभ भाव में देख रहे हैं। तो लाभ मिलना या और धन मिलना, और लाभ में भी धन ही धन है, तो आपको विशेष तुला राशि वालों को विशेष लाभ हो रहा है। और मंगल की जो है देखिए, मंगल भी जो है लग्न को देख रहे हैं मंगल, दसवें भाव को और दूसरे भाव को, तो धन भाव पर मंगल की दृष्टि भी है, धन भाव पर शनि की दृष्टि भी है। तुला राशि वालों आपको धन का विशेष लाभ हो रहा है, व्यापार है तो लाभ हो रहा है, नौकरी है तो लाभ हो रहा है। और देखिए थोड़ा वाणी में मिठास रखिएगा, वाणी में आप देखिए आपके दूसरे भाव में मंगल भी है शनि भी है, क्रोध को थोड़ा शांत रखिएगा, दृष्टि पड़ रही है तो क्रोध को शांत रखेंगे तो ठीक रहेगा। और देखिए मैं समझता हूँ वृश्चिक राशि के लिए, वृश्चिक राशि के लिए चौथे भाव में शनि बैठे हुए हैं और छठे भाव पे, दसवें भाव पे, पहले भाव पे दृष्टि पड़ रही है। तो चौथा भाव शनि का जो है यानी सुख साधनों का भाव, और दृष्टि छठे पे तो शत्रुओं को कोई मौका ही नहीं मिलेगा नुकसान पहुंचाने का। जॉब के क्षेत्र में दृष्टि है तो जॉब, नया जॉब, नया काम, नया वेतनमान सब कुछ है। लग्न पर दृष्टि पड़ रही है शनि की तो शरीर को एक्टिव बड़ा, बहुत ही ज़्यादा एक्टिव बनाएंगे। और देखिए आप, आपके देह वृश्चिक राशि वालों को शनि की दृष्टि छठे भाव पर पड़ रही है, जो कि शत्रुओं को विनाशकारी योग बनता है। तो मैं समझता हूँ कि मंगल बैठे हुए हैं छठे भाव में एक तो और शनि की दृष्टि पड़ रही है। तो कोई भी आपका शत्रु आपको नुकसान नहीं पहुँचा पाएगा। कोर्ट कचहरी में आपको सफलता मिलेगी, नया नौकरी, नया काम मिलेगा। तो वृश्चिक राशि को भी थोड़ा सा शनि और मंगल दोनों से विशेष लाभ मिल रहा है। नाइन्थ हाउस में दृष्टि पड़ रही है मंगल की और बारहवें में पहले में। तो विदेश से भी लाभ मिल रहा है। शरीर पर जो आपको थोड़ा सा गुस्सा क्रोध तो आएगा बिना बात का, उसको कंट्रोल रखिएगा। और मैं समझता हूँ वृश्चिक राशि वालों को जॉब छठे में मतलब है, दसवें में, पहले में शनि का, तो जॉब में भी नए काम में भी आपको लाभ मिलने वाला है। तो वृश्चिक राशि के लिए भी अच्छा मामला है। और वृश्चिक राशि के बाद देखिए धनु राशि के लिए तीसरे भाव में शनि आ गए। तीसरा भाव शनि का कारक भाव होता है और यहाँ बैठ कर के शनि देखिए अच्छा फल दे रहे हैं। और तीसरे भाव से जो है मंगल पाँचवें में बैठे हुए हैं, तो मंगल पर दृष्टि पड़ रही है, कारक भाव से शनि की अच्छी दृष्टि पड़ रही है, शनि यहाँ लाभ पहुँचाएंगे। मंगल जो है वैसे भी आपके देखिए धनु राशि है, बृहस्पति की राशि है और मंगल पाँचवें में बैठ करके संतान को लाभ पहुँचा रहे हैं। आपका देखिए सफलता दिला रहे हैं संतान को शिक्षा के क्षेत्र में आप। और वहाँ से दृष्टि आठवें और ग्यारहवें बारहवें में पड़ेगी मंगल की, तो लाभ भाव में दृष्टि और विदेश भाव में, तो विदेश से धन की प्राप्ति मंगल करा रहे हैं। विदेश व्यापार से या विदेश की नौकरी से भी आप विदेश नौकरी में कोशिश कर रहे थे तो सफलता मिलेगी आपको। कोई कोई प्रोजेक्ट आपको सफल हो जाएगा आपको, जिससे आपको धन का लाभ होगा। और धनु राशि के लिए देखिए शनि जो है भाग्य भाव पर दृष्टि पड़ रही है और बारहवें भाव पर, तो भाग्य बस विदेश से लाभ शनि भी दिला रहे हैं, मंगल भी दिला रहे हैं। तो धनु राशि वालों आपको विदेश भाव से तो विशेष लाभ मिल रहा है, क्योंकि शनि की और मंगल की दोनों की दृष्टि पड़ रही है और भाग्य वर्धन हो रहा है। और जॉब जॉब से मतलब जो लाभ होगा, क्योंकि तब धन आएगा, तो भाग्य भाग्य भाव में ही नहीं, मतलब भाग्य भाव में शनि की दृष्टि और मंगल की दृष्टि लाभ भाव में, तो भाग्य बस लाभ मिलेगा आपको, धन तो आगे आएगा। अब मकर राशि वालों के लिए धन भाव में आ गए देखिए शनि धन भाव में बैठ करके और चौथे आठवें ग्यारहवें में दृष्टि पड़ेगी। धन भाव में बैठेंगे और शनि की दृष्टि लाभ भाव में पड़ेगी, तो लाभ ही लाभ। धन धन पर बैठ करके लाभ को देख रहे हैं तो लाभ यानी जो भी आप काम कर रहे हैं, बहुत से जो आपके विभिन्न सोर्स हैं, सबसे आपको जो है धन मिलने वाला है भाई, क्योंकि ये मकर राशि वालों के धन भाव पर जो है आ, ग्यारहवीं राशि पड़ रही है जहाँ शनि बैठे हुए हैं। और चौथे भाव में तो धन खर्चा होगा आपका चौथे भाव के सुख साधनों को लेने के लिए। जो भी सुख साधन चाहते हैं आपको सुख साधन मिलेंगे, पर धन भाव में आपका इतना आर्थिक स्थिति अच्छी होगी कि आपको इतना धन होगा कि आप सुख साधनों का खरीद सकते हैं, उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और मंगल की दृष्टि सातवें में पड़ेगी और दसवें में पड़ेगी, ग्यारहवें में पड़ेगी। तो जॉब के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में, नौकरी जो भी कर रहे हैं काम, उसमें लाभ ही लाभ है, उसमें धन ही धन है, अच्छी जगह ट्रांसफ़र हो सकता है। और नौकरी से ही इतना पैसा आएगा, लाभ भाव तो लाभ ही लाभ है, क्योंकि मंगल की दृष्टि दसवें में भी है और ग्यारहवें में भी है। तो मंगल का लाभ यानी जॉब से लाभ मिलेगा, यानी जॉब जो भी काम करते हैं या व्यापार करते हैं उससे लाभ मिलेगा, धन आएगा, तरक्की मिलेगी। तो मकर राशि वालों को भी जो सुख साधनों की वृद्धि करा रहे हैं, दाम्पत्य जीवन अच्छा हो रहा है, परिवार कुटुंब में अच्छा सब हो रहा है। क्यों दूसरे भाव में बैठे हुए शनि, थोड़ा वाणी में आप देखिए, शनि की वजह से, मंगल की वजह से आपको थोड़ा वाणी में थोड़ा सा कठोरता, थोड़ा सा गुस्सापन मत लाइएगा, थोड़ा मीठा बोलिएगा तो बहुत लाभ मिलेगा। और कुंभ राशि वालों के लिए तो देखिए लगन में ही पहले भाव में शनि आ गए और तीसरे भाव में शनि के कारक भाव में मंगल है। मंगल तो शनि के तीसरे भाव में दृष्टि, कारक भाव में दृष्टि पड़ेगी तो मंगल को सपोर्ट ही मिलेगा। यानी जो परिश्रम कुंभ राशि वाले परिश्रम करेंगे तो लाभ पाएंगे, जितना मेहनत करेंगे लाभ पाएंगे। छठे भाव पर दृष्टि पड़ रही है मंगल की तो शत्रु हंता योग बन रहा है, शत्रु आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। भाग्य पर दृष्टि पड़ रही है, भाग्य बेहतर होगा। और दसवें भाव में जॉब, जॉब हो चाहे व्यापार हो, आपके पार्टनर्स का अच्छा सहयोग मिलेगा, आपको तरक्की मिलेगी। लगन पर बैठ करके शनि आपको देखिए सातवें और दसवें को भी देखेंगे तो शनि जो है, शनि भी जॉब में आपको मंगल का शनि का दोनों की दृष्टि देखिए जॉब भाव में दसवें भाव में पड़ रही है, तो आपको दसवें भाव से जॉब में तरक्की, व्यापार में तरक्की, पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान, बॉस खुश, बढ़िया। कुंभ राशि को भी बहुत अच्छा लाभ मिल रहा है। शनि की खुद की राशि है, शश महापुरुष राजयोग बन रहा है। और आखिरी राशि देखिए मीन राशि। मीन राशि के लिए बारहवें भाव में शनि बैठे हैं और धन भाव में मंगल बैठे हुए हैं। और देखिए शनि की दृष्टि जो पड़ रही है मंगल पर, तो मंगल को बल दे रही है, यानी बारहवें भाव से इसका मतलब विदेश से धन दिला रही है। तो शनि आपको विदेश व्यापार से, विदेश नौकरी से, अगर आप जरा भी विदेश जाने के इच्छुक थे, कहीं आपने अप्लाई किया है, तो आपको नौकरी विदेश में मिल सकती है।
और आपके देखिए संतान को लाभ मिलेगा, आपके भाग्य वर्धन होगा तो भाग्य अच्छा है, पिता का संपत्ति मिलेगी, पिता से सहयोग मिलेगा, धार्मिक यात्राएं होंगी, विदेश की यात्रा हो सकती हैं मीन राशि वालों के लिए। और भाग्य तो बढ़ ही रहा है, भाग्य में शनि की दृष्टि पड़ रही है, दसवीं दृष्टि, और मंगल की भी दृष्टि पड़ रही है आठवीं। भाग्य को मंगल शनि दोनों ही बढ़ा रहा है, तो मीन राशि वालों का भाग्य वर्धन अच्छी तरह से हो रहा है। और धन भाव में शनि देखिए देखिए रहे, तीसरी दृष्टि पड़ रही है जहाँ मंगल बैठे हुए हैं, तो मैं समझता हूँ मीन राशि वालों के लिए भी काफ़ी अच्छा योग है। तो मित्रों, इस तरह से मैंने पाया कि शनि और मंगल दोनों मिलकर के बारह जुलाई तक मंगल जहाँ बैठे हुए हैं अपने मेष राशि में, अपनी राशि के मंगल शनि से दृष्ट बहुत कुछ राशियों को बहुत अच्छा लाभ दे रहे हैं मित्रों। तो मित्रों अभी देखिए मैं विराम लेता हूँ, फिर देखिए आगे आऊँगा तो कुछ और चर्चा करूँगा। आप लेकिन मेरे चैनल को पहली बार जो आए सब्सक्राइब करें। मित्रों नमस्कार।